यह देश बहुत जल्दबाजी में बनाया गया। जब आप भौगोलिक विशेषताओं को ध्यान में रखे बिना लकीरें खींचते हैं तो उन लकीरों की सुरक्षा करना बहुत ही मुश्किल होता है।
अमेरिकन्स को भी लगता है कि हमारे पास बस साहस है, बाकी सब चीज़ें जैसे कि जो संसाधन हमारे पास होने चाहिए, जो टेक्नोलॉजी, जो हथियार और जो जंग का साजो सामान होना चाहिए, वो भारतीय सेना के पास नहीं है। और सेना के बजट में भी कटौती हुई है जो और भी बढ़ती जा रही है, और इसलिए ज़मीन पर सैनिक सोचता है कि इस सब का आखिर नतीजा क्या होगा। यही बड़ा मुद्दा है।
मैं इसमें कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, पर कई चीज़ों को देखकर मुझे महसूस होता है। मैंने कई देशों के सैन्य अधिकारियों से बातचीत की है, जैसे अमेरिका, इजराइल, इंग्लैंड और भी दूसरी जगहों के, और इनमें चाइना के अधिकारी भी शामिल हैं। मुझे लगता है कि इसी समय एक बहुत बड़ा कदम उठाने की ज़रूरत है। अगले पाँच से दस साल में हमें टेक्नोलॉजी के मामले में उससे कहीं ज़्यादा सक्षम होना चाहिए जितने कि हम आज हैं।
Today, just a huge military force may become meaningless in the next ten years' time. And
अगले दस बारह साल में बस एक बहुत बड़ी सेना के शायद कोई मायने न रह जाए। मैं जानता हूँ हम उस दिशा में बढ़ रहे हैं, लेकिन मेरी राय में ये उतनी तेजी से नहीं हो रहा है जितनी तेजी से होना चाहिए, और ये उसके बराबर नहीं है जितनी तेजी से दूसरे देश आगे बढ़ रहे हैं। खासकर अमेरिका में वे अपना सारा ध्यान सेना को कम से कम करने में लगा रहे हैं, बहुत कम और कुशल, और यही उनका कहना है। उनकी सेना आगे चलकर बहुत कम और कुशल होगी। ये बड़े-बड़े जहाज जो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, इन सबको अमेरिका अगले 10-15 साल में हटा लेगा, खास तौर पर अपने नए राष्ट्रपति के साथ। वे उस तरफ बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। अब वो दुनिया भर में कहीं भी जंग लड़ने में यकीन नहीं रखते। उनका ऐसा नजरिया है। उन्हें लगता है कि वे अपने सैनिकों को कहीं भेजने के बजाय कई तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे ख्याल से हमें इसी दिशा में आगे बढ़ना चाहिए, और हम ये कितनी जल्दी कर सकते हैं, इसमें कौन सी चुनौतियाँ हैं, इस बारे में आप बेहतर जानते हैं। पर मेरे ख्याल से सेना को और सेना में जो सीनियर ऑफिसर्स हैं उनको लगातार इस तरफ जोर देना चाहिए, क्योंकि सिर्फ बहादुरी और लड़ने की इच्छा, मरने का जज्बा शायद भविष्य में काम नहीं आएगा। टेक्नोलॉजी की धार होना ज़रूरी है, और हमारे यहाँ करोड़ों लोग ऐसे हैं जिनके पास बेहतरीन तकनीकी क्षमताएं हैं। उस टेक्नोलॉजी की बेहतरीन चीज़ें हमारी सशस्त्र सेनाओं को मिलनी चाहिए। देखिए, मुझे लगता है कि सेनाओं के साथ जो सबसे बड़ा अन्याय जो हुआ है, नौसेना को छोड़कर, जिसके पास एक स्पष्ट कुदरती सरहद है, ये देश बहुत जल्दबाजी में बनाया गया।
मैं तो कहूँगा कि एक अपवित्र जल्दबाजी में, यानी हमने बस नक्शे पर लकीरें खींच दी अलग अलग भौगोलिक विशेषताओं को ध्यान में रखे बिना। जब आप भौगोलिक विशेषताओं को ध्यान में रखे बिना लकीरें खींचते हैं तो उन लकीरों की सुरक्षा करना बहुत ही मुश्किल होता है। अभी आप इसी समस्या से जूझ रहे हैं। यह सही नहीं है। अगर यह काम थोड़ी समझदारी और न्याय से किया गया होता तो ऐसा हो गया होता, लेकिन हम तो
Uh,
मैं इस बात को लेकर कोई राजनीतिक भाषण नहीं देना चाहता, पर हमने बहुत जल्दबाजी में लकीरें खींची। इस पर एक कटाक्ष करती हुई फिल्म है, पता नहीं आपने देखी या नहीं, क्योंकि किसी ने कहा कि मैं उसे देखूँ, कुछ बेगम जान वगैरह नाम है। आपने ये फिल्म देखी है? इसमें रेडक्लिफ लाइन घर के बीच से होकर गुजर रही है और उसने एक वेश्या के घर को दो हिस्सों में बांट दिया। तो सिर्फ गाँव ही नहीं, इन लकीरों ने घरों को भी बांट दिया। तो जब आप ऐसी बेतुकी लकीरें खींचते हैं और उम्मीद करते हैं कि उसकी सुरक्षा की जाए, सैनिकों से उम्मीद है कि वे उस बेतुकी लकीर की सुरक्षा करें। और मैं पूरे सम्मान के साथ ये कह रहा हूँ क्योंकि आज मैं हॉल ऑफ फेम को देखने गया। मैंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर प्रदर्शनी भी देखी थी जो दिल्ली में सेना ने लगाई थी, और मैंने अपनी सेना के इतिहास के बारे में भी थोड़ा बहुत पढ़ा है। कृपया आप मेरी बात को सही अर्थ में समझें। वजह चाहे जो भी हो, जहाँ तक संभव हो, यह जरूरी नहीं है कि उसके लिए जान ले ली जाए। लोगों को देश के लिए जीना चाहिए, लोगों को देश के लिए मरना नहीं चाहिए, बशर्ते कोई गंभीर परिस्थिति हो जिसे टाला ना जा सके। पर जब आप एक अप्राकृतिक सीमा की सुरक्षा करते हैं तो बहुत सारे लोग बिना वजह मारे जाते हैं। हम इसका गुणगान कर सकते हैं, ठीक है, जिन लोगों ने अपने प्राण न्यौछावर कर दिए हमें उनका सम्मान करना चाहिए, ये सब ठीक है, लेकिन फिर भी एक इंसान मर गया। कुल मिलाकर एक इंसान मर गया। हम इससे कितने भी अर्थ और भावनाएँ जोड़ सकते हैं, लेकिन एक इंसान मर गया। जिस इंसान को मरना नहीं था वो मर गया। ये अच्छी बात नहीं है। और हमने बहुत बेतुकी लकीरें खींच दी हैं। उनकी रखवाली करना बहुत मुश्किल है क्योंकि कोई नहीं जानता कि आखिर वो लकीर है कहाँ। मुझे यकीन है आप बॉर्डर पर रहते हैं, फिर भी आपको नहीं पता कि वो असल में लकीर कहाँ है, क्योंकि इन लकीरों को ठीक से मार्क करने के लिए कोई भौगोलिक विशेषताएँ नहीं हैं। शायद कुछ जगह आप कहेंगे कि ये नदी हमें बांटती है, ठीक है, यह आसान है, पर खास तौर पर पश्चिमी बॉर्डर इस तरह खींची गई है कि कोई नहीं जानता कि लकीर कहाँ है। हर समय सब उसे धकेलने में लगे रहते हैं। सत्तर साल के दौरान दोनों तरफ से कितने लोग जान गंवा चुके हैं। किस लिए? इस सीमाओं को सही तरह से खींचने के लिए हम वक्त ले सकते थे। तो हम देश बनाने की जल्दी में थे। हम इतिहास का पोस्टमार्टम नहीं कर सकते। अब ये हो चुका है, पर कम से कम अब जहां भी इसका समाधान निकालना संभव हो, हमें निकालना चाहिए। पश्चिमी बॉर्डर का समाधान जल्दी निकलता नहीं दिखता, पर हमारी उत्तरी बॉर्डर का समाधान काफी हद तक संभव है। अगर लोग सही नीयत से बैठकर बात करें तो हल निकलना संभव है, क्योंकि वहां हालात अलग हैं, बहुत अलग। तो इसे सशस्त्र सेनाओं के हित के लिए और देश के हित के लिए करना चाहिए। और हम इस पर कितना पैसा खर्च करते हैं, जबकि ये एक गरीब देश है जहां लगभग 40 करोड़ लोगों को अब भी भरपेट खाना नहीं मिलता। तो इस खर्चे को कम करने का एक तरीका है। यह काम फौरन तो नहीं हो सकता, पर अगले 10 साल में अगर हम अपनी सेनाओं को काफी छोटा और ज्यादा असरदार बनाने का प्लान करें टेक्नोलॉजी से जुड़ी क्षमताओं की मदद से, तो मुझे लगता है कि ये आगे बढ़ने का सही तरीका है। मेरे ख्याल से और कोई तरीका नहीं है।